नमस्ते डियर व्यूअर्स, तो आज के इस वीडियो में हम लोग Fizeau Fringes को डिस्कस करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने Haidinger Fringes को डिस्कस किया है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, Fizeau Fringes ऐसे फ्रिंजेस होते हैं जो वेरिएबल थिकनेस वाले फिल्म्स में फॉर्म होते हैं। वैसे फिल्म्स जिसका थिकनेस क्या हो, वेरिएबल हो। आप देख पा रहे हैं ये एक ट्रांसपेरेंट फिल्म है, ठीक है, सच लाइक एक ट्रांसपेरेंट फिल्म है। इस फिल्म का जो थिकनेस है वो क्या है, हर जगह पर वेरिएबल है। मतलब such like wedge shaped film आपने देखा होगा। वेज शेप्ड फिल्म में क्या होता है कि जो थिकनेस होता है वो बहुत रिपीटली वेरी करता है। सो, हम ये ऐसा कह सकते हैं कि Fizeau Fringes वैसे फ्रिंजेस होते हैं जो या तो वेरिएबल थिकनेस वाले फिल्म में फॉर्म होते हैं या फिर वेज शेप्ड फिल्म में। अब आपके मन में ये क्वेश्चन होगा कि ये जो फ्रिंजेस है, इन फ्रिंजेस को हम लोग Fizeau Fringes ही क्यों कहते हैं? एक्चुअली हुआ ये था कि एक फ्रेंच फिजिशियंस थे, उन्होंने क्या, उन्होंने सबसे पहले इन फ्रिंजेस को ऑब्जर्व किया था। एक्चुअली जैसे कि ये, ये क्या है, ये एक वेरिएबल थिकनेस का फिल्म है, ट्रांसपेरेंट फिल्म। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है कि इसका जो सरफेस है, इसके सरफेस पर जब लाइट फॉल करता है, मान लीजिए एक्सटेंडेड सोर्स है, ठीक है, यहाँ पर कोई वेरिएबल थिकनेस का एक फिल्म रखा हुआ है कुछ ऐसे। अब एक्सटेंडेड सोर्स से जब लाइट इस पर फॉल करेगा, ठीक है, इस पर जब फॉल करेगा तो यहाँ पर क्या होता है ना कि जो रिफ्लेक्टेड लाइट है, है ना, बॉटम से भी और ऊपर से भी, वो यहाँ पर क्या होती है, इसके सरफेस पर, इसका जो टॉप सरफेस है, ये जो है ये टॉप सरफेस, इस टॉप सरफेस पर वो क्या करती है, इंटरफेयर करती है। तो इसी टॉप सरफेस पर हमें ये फ्रिंजेस ऑब्जर्व होती है। तो इसी चीज़ को सबसे पहले एक फ्रेंच फिजिशियंस ने, जिनका नाम था लुइस फिजू, उन्होंने सबसे पहले ऑब्जर्व किया, किया था, इसलिए हम लोग इन फ्रिंजेस को Fizeau Fringes कहते हैं। अब देखिए Fizeau Fringes को हम लोग Fringes of equal thickness भी कहते हैं। फ्रिंजेस ऑफ, इसे लिख लेते हैं पहले, fringes of, fringes of equal thickness, ठीक है, इसे हम लोग Fringes of equal thickness भी कहते हैं। अब ऐसा क्यों कहते हैं? देखिए एक्चुअली होता क्या है, हमने कहा ना इसके सरफेस पर क्या होता है, फ्रिंजेस फॉर्म होती है, यहीं पर हम डायरेक्टली ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो फ्रिंजेस फॉर्म होती है वो फ्रिंजेस ऑप्टिकली इक्वल थिकनेस की होती है, इसलिए हम Fizeau Fringes को क्या कहते हैं, Fringes of equal thickness. अब देखिए आपको याद होगा कि हमने, अ, पिछले वीडियो में जो Haidinger Fringes पढ़ा था उसमें हम लोगों ने कहा था कि Haidinger Fringes क्या होते हैं, फ्रिंजेस होते हैं जो इन्फिनिटी पर लोकलाइज होते हैं, बट Fizeau Fringes भी लोकलाइज्ड फ्रिंजेस हैं, ठीक है ना, Fizeau Fringes भी लोकलाइज्ड फ्रिंजेस है, बट ये फ्रिंजेस कहाँ, कहाँ लोकलाइज्ड है, इस फिल्म के सरफेस पर, ये जो टॉप सरफेस है यहीं पर आपको ये फिल्म ऑब्जर्व हो जाएगा। आप चाहो तो इस ये जो यहाँ से जो लाइट रिफ्लेक्ट करेगा उसे कहीं स्क्रीन पर फोकस करके, अ, जो फ्रिंजेस उसे प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। सो Fizeau Fringes भी क्या है, लोकलाइज्ड फ्रिंजेस है। अब देखिए पिछले वीडियो में क्या पढ़ा था हम लोगों ने कि Haidinger Fringes क्या थे, Haidinger Fringes कहाँ फॉर्म होते थे, कांस्टेंट थिकनेस वाले फिल्म में, बट ये कहाँ फॉर्म हो रहा है, वेरिएबल थिकनेस वाले फिल्म में। देखिए पाथ डिफरेंस क्या होता है, जो पाथ डिफरेंस होता है डेल, वो होता है two mu T cos R.
है ना। यहाँ पर पाथ डिफरेंस टी और आर पर डिपेंड कर रहा है, ठीक है, मतलब आर क्या है, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होता है या एंगल ऑफ इंसिडेंस हम ये कहते हैं। तो पिछले वीडियो में Haidinger Fringes क्या था, Haidinger Fringes क्या था, ये डायरेक्टली डिपेंड कर रहा था एंगल ऑफ इंसिडेंस पर, बट इस वीडियो में वो डिपेंड कर रहा है, इस टॉपिक के लिए वो डिपेंड कर रहा है किस पे, थिकनेस पर। अगर आपको Fizeau Fringes ऑब्जर्व करना है तो इसका बहुत बेस्ट एग्जांपल है सोप बबल्स। आपने सोप बबल्स देखा होगा, सोप बबल्स का जो अपर सरफेस होता है, है ना, जो सरफेस होता है टॉप सरफेस पर आपको ढेर सारे रेनबो, रेनबो कलर्ड Fringes मिलेंगे, वही होते हैं Fizeau Fringes. या फिर आपने देखा होगा पानी, पानी में कभी ऑयल चला जाता है तो आपको कुछ कलर्ड रिंग्स दिखते हैं वहाँ पर, वही Fizeau Fringes है, है ना। और, और इससे भी बेस्ट एग्जाम्पल न्यूटन्स रिंग का होगा Fizeau Fringes के लिए। तो ये कुछ पॉइंट्स है Fizeau Fringes से रिलेटेड जो आपको थोड़ा सा समझाना था। और अगर आपको notes चाहिए Fizeau Fringes से रिलेटेड, ये जो पॉइंट्स हमने, अ, डिस्कस किया है यहाँ पर, तो आप जो है मेरा telegram channel पर जा करके वहाँ पर से ये Fizeau Fringes से रिलेटेड जो भी पॉइंट्स है, notes है, आप उसे डाउनलोड करके लिख सकते हैं। तो चलिए आपसे अगले वीडियो में मिलेंगे जहाँ पर हम लोग स्टोक्स ट्रीटमेंट की बात करेंगे।